हिमाचल प्रदेश के सोलन जिला के धरंपुर में मंगलवार को बड़ा हाथसा पेश आया है। कालका शिमला नैशनल हाइवे पर सुक्की जोहडी में एक इनोवा गाडी ने नौ राहगीरों को कुछल डाला। इस दरदनाक हाथसे में पांच लोगों की मौत हो गई है जबकी दो लोगों को पी जी आई रेफर किया गया है। वहीं दो अन्य घायल जिला अस्पताल में भड़ती हैं। हाथसे की सुचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुच गई और घायलों को 108 एंबुलेंस से नस्दी की अस्पताल पहुचाया। पुलिस थाना धरंपुर से मिली जानकारी के मुताबिक हाथसे का शिकार हुए मजदूर, यूपी के कुशिनगर और बिहार के छपरा के रहने वाले बताए जा रहे हैं। हाथसा मंगलवाज सुबह करीब 9 बच कर 45 मिनट पर हुआ। जब ये सभी मजदूर काम करने के लिए जा रहे थे। पुलिस ने मामली की जान्च शुरू कर दी है। हाथसे के कारणों का भी तक पता नहीं चल पाया है। हिमाचल और देश दुनिया से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए EWN24 News चॉइस ओफ हिमाचल के साथ।